Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको गर्भवती महिला में अगर ये दो बड़े बदलाव नज़र आते हैं तो आप मान लीजिए कि आने वाली संतान एक बेटा ही होगा, क्योंकि बेटा होने पर ये लक्षण ज़रूर दिखाई देते हैं और ब्रेस्ट के अंदर ये दो बड़े बदलाव ज़रूर नज़र आते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस कर लें मेरी इसी तरह की वीडियो प्राप्त करने के लिए। आपको देखो क्या देखना है, गर्भवती महिला जब भी प्रेग्नेंट देखो होती है, गर्भ धारण करती है, उसके बाद उसके अंदर काफ़ी सारे हार्मोन्स की वजह से सिम्टम्स दिखाई देते हैं, अलग-अलग तरीके के दिखाई देते हैं, लेकिन उनको समझ पाना काफ़ी मुश्किल होता है कि लड़का होने का है या लड़की होने का है। लेकिन हमारी जो गर्भवती महिलाएं वो बताया करती हैं लक्षणों के बारे में, वही आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। उन्होंने हमारे साथ शेयर किए हैं कि ये दो बड़े बदलाव हमारी बेबी बॉय के टाइम पे देखने को मिले थे, तो आप भी इन लक्षणों को ज़रूर बताएं। तो हमने उनसे ये पूछा तो उन्होंने हमने बताया, तो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। सबसे पहले लक्षण की बात कर लेते हैं। देखो, आपको बताने से वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताना चाहते हैं, कोई भी लक्षण जो है हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं बोल सकते उसको, सिर्फ आप जिज्ञासा को कम कर सकते हैं, उत्सुकता को कम कर सकते हैं, आप इतना ही कर सकते हैं। किसी भी लक्षण पर हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं कह सकते उसको। पहले लक्षण की बात करते हैं। देखो, जब आपका चौथा मंथ स्टार्ट होगा, ठीक है, चौथा मंथ स्टार्ट होगा तो आपके ब्रेस्ट में एकदम से भारीपन आ जाएगा। नंबर एक, ब्रेस्ट में भारीपन आएगा। दूसरा देखो, वहीं पर भारीपन आने के बाद आपको आपके निप्पल्स का कलर बिल्कुल डार्क नज़र आएगा। अगर ऐसा आपके साथ है तो ये एक लड़का होने की निशानी मानी जाती है। ये काफ़ी हद तक सही साबित होती है, मैं कह दूँ तो 99% ये सही साबित होता है लक्षण। ब्रेस्ट का काला होना, यानी कि निप्पल का काला होना और ब्रेस्ट का बिल्कुल भारीपन होना, तो ये एक लड़का होने का लक्षण माना जाता है। काफ़ी बढ़ाव में आ जाता है, जैसे जैसे आपके मंथ शुरू होंगे आपके ब्रेस्ट काफ़ी बढ़ाव में होता जाएगा। दूसरे लक्षण की बात करते हैं। देखो, अगर आपको छठवें महीने से देखना है, अगर आपको आपका जो लिक्विड है यानी कि दूध जो निकलता है आपके ब्रेस्ट से, वो आपको देखना है कि आपका पीले कलर का निकल रहा है या वाइट कलर का निकल रहा है। अगर आपका पीले कलर का दूध निकलता है तो आप समझ लीजिए कि आने वाली संतान एक लड़का होगा। ये लक्षण हमारी काफ़ी बुजुर्गी अनुभवी दादी माँ ने बताया हुआ है और ये काफ़ी हद तक सही साबित होता है। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं। अगर आपके ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, खुजली होती है और आपको एक दर्द सा खिंचाव सा महसूस रहता है हर समय, तो आप मान लीजिए आपको एक बेटा होने वाला है। अगर आपको ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ना खिंचाव होता है, ना कोई दर्द रहता है, तो ये एक लड़की होने का साइन माना जाता है। ये तीन बड़े बदलाव आपके ब्रेस्ट के अंदर दिखाई देते हैं तो आप मान सकते हैं कि आने वाली संतान एक पुत्र की ही प्राप्ति होगी, यानी कि एक बेटे को कंसीव किया हुआ है। ये थे जो लक्षण हमने आपको बताए, आप भी इनको शेयर करें ताकि और भी गर्भवती महिला इसके बारे में जान सकें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।